Dr. Vinod Pankaj Mishra and you are welcome in my YouTube channel Pankaj Institute of English. So dear friends, I am here with the English speaking practice sentences. These are the sentences which we use in our daily life. इसी प्रकार के सेंटेंस हम अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, यदि आप भी इन शब्दों की इसी प्रकार के सेंटेंस और वर्ड्स की इंग्लिश जानना सीखना चाहते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए तथा इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक या शेयर करिए। तो शुरू करते हैं आज के जिन वाक्यों, जिन शब्दों, वाक्यांशों के हम आपको इंग्लिश बता रहे हैं वो इस प्रकार से हैं। इस संदर्भ में, उस संदर्भ में, किस संदर्भ में, इस प्रसंग में, उस प्रसंग में, किस प्रसंग में, मैं हिल नहीं सकता हूँ, बस में चढ़ना, वह बहुत दुबला पतला है, यह थोड़ा सा महंगा है, बहुत ज़्यादा शान मत दिखाओ, हवादार मौसम है, दरवाज़ा खुला रहने दो, उससे मिलने जाओ, संकोच मत करो, वह जाने वाला है, जल्दी ख़त्म करो। तो डियर फ्रेंड्स, यदि इस प्रकार से if we want to learn English then we must have the knowledge of some sentence और words which are very common in that in English. So these are the sentence for practice. तो शुरू करते हैं। ये फर्स्ट लिखा हुआ है, कभी कभार ऐसा आपसे बोला जाता है कि मैं इस संदर्भ में कुछ भी नहीं जानता हूँ या इस बारे में कुछ भी नहीं जानता हूँ, तो इसके लिए हम यूज करते हैं कि इस संदर्भ में, तो बोलते हैं इन दिस रिस्पेक्ट, इसको बोलते हैं in this respect. In this respect मतलब इस संदर्भ में, इन दिस रिस्पेक्ट इस संदर्भ में मैं कुछ नहीं जानता हूँ, I don't know anything in this respect. उस संदर्भ में लिखा है, उस संदर्भ में, उस संदर्भ में मैं बहुत कुछ जानता हूँ, I know a lot in that respect. तो उस संदर्भ में इसको इंग्लिश में बोलते हैं in that respect, in that respect. Next लिखा है किस संदर्भ में, आप लोग किस संदर्भ में पूछ रहे हैं, इस प्रकार से बोलते हैं। किस संदर्भ में चर्चा चल रही है, किस संदर्भ में आप जानना चाहते हैं। तो यदि किस संदर्भ में हम पूछना चाहते हैं तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे in which respect, in which respect, किस संदर्भ में। नेक्स्ट लिखा हुआ है इन दिस कॉन्टेक्स्ट, इस प्रसंग में, तो इसको बोलते हैं in this context, in this context.
इस प्रसंग में मैं अपने विचार व्यक्त करना चाहता हूँ। I want to express my views in this context. उस प्रसंग में, उस प्रसंग में, in that context, in that context, उस प्रसंग में, उस प्रसंग में बात चल रही थी। There was discussion in that context. किस प्रसंग में, किस प्रसंग में, in which, in which context, in which context, किस प्रसंग में आप मुझसे, अ, मिलना चाहते हैं। In which context do you want to meet me. तो इस प्रकार से इस संदर्भ में, उस संदर्भ में, या किस संदर्भ में, या किस प्रसंग में इनका यूज कर सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, कभी कभार कोई बैठा होता है और कोई रिक्वेस्ट करता है कि थोड़ा सा आप बैठा लीजिए या थोड़ा सा खिसक जाइए, तो जो जिद्दी टाइप के लोग होते हैं बोलते हैं मैं यहाँ, मैं हिल नहीं सकता हूँ। आप उठने की बात करते हैं, मैं हिल नहीं सकता हूँ। तो मैं हिल नहीं सकता हूँ, इसको इंग्लिश में बोलेंगे आई कांट मूव। यही होता है कि मैं यहाँ से कि-, हिल नहीं सकता हूँ, I can't move from here. किसी भी कीमत में मैं यहाँ से हिल नहीं सकता हूँ, I can't move from here at any rate, at any cost. Next, bus में चढ़ना। तो डियर फ्रेंड्स, दो प्रकार से हम किसी चीज़ में यात्रा करते हैं। एक तो होता है कि किसी चीज़ के अंदर घुस जाते हैं, जैसे कार हो गई या बस हो गया, और कुछ होते हैं जिसमें हम पैर को ऊपर करके फैला करके बैठते हैं। तो जो पैर में फैला करके बैठते हैं उसको राइड बोलते हैं। क्योंकि बस के अंदर जाते हैं तो बस में चढ़ना, तो इसको बोलते हैं get into bus, get into bus, bus में चढ़ना, गेट इनटू बस। वह बहुत दुबला पतला है। जब कोई व्यक्ति, अ, उससे एवरेज से भी ज़्यादा पतला होता है, बिल्कुल हड्डी जैसा दिखता है, तो बोलते हैं वह बहुत द-, दुबला पतला है। इसको बोलते हैं he is skinny, he is skinny, मतलब पूरी उसकी स्किन दिख रही है, हड्डी पसलियाँ दिख रही हैं। तो इस प्रकार से बोलते हैं कि वह बहुत दुबला पतला है, he is skinny. Next sentence लिखा है, यह थोड़ा सा महँगा है। यदि आप कुछ भी सामान खरीदने जाते हैं तो अपने बजट बना करके जाते हैं मार्केट में, और जो चीज़ है वो जितना आपका बजट है उससे थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है तो आप कहते हैं कि यह थोड़ा सा महँगा है। तो इसको इंग्लिश बोलेंगे this is This is little costly, this is little costly, यह थोड़ा सा महंगा है। क्यों, क्या यह थोड़ा सा महंगा नहीं है? Is it, is it not little costly, इस प्रकार से कभी-कभी हम पूछते हैं। तो यह थोड़ा सा महंगा है, दिस इज लिटिल कॉस्टली। बहुत ज़्यादा शान मत दिखाओ। डियर फ्रेंड्स, यदि आप प्रैक्टिस एक सेंटेंस से करना चाहते हैं, जैसे यह थोड़ा सा महंगा है, दिस इज लिटिल कॉस्टली, यह थोड़ा सा महंगा नहीं है, this is not little costly, क्या यह थोड़ा सा महंगा है, इज दिस लिटिल कॉस्टली, क्या यह थोड़ा सा महंगा नहीं है, is this not little costly. तो इस प्रकार से भी आप सेंटेंस को प्रैक्टिस कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा शान मत दिखाओ। लोगों के पास जब कुछ नई चीज़ आ जाती है तो उनकी जो है वो शान बढ़ जाती है, और हम कहते हैं कि बहुत ज़्यादा शान मत दिखाओ, don't show off too much, don't show off too much, don't show off too much. Next sentence लिखा है डियर फ्रेंड्स, मौसम जो होते हैं वो कई प्रकार से होते हैं। वो सुहावना मौसम होता है, हवादार मौसम होता है, ऐसा मौसम जिसमें बहुत ज़्यादा हवा चलती है, इट्स विंडी वेदर। तो इसको बोलेंगे हवादार मौसम को it's windy weather, it's windy weather, यह हवादार मौसम है। <coughs> सॉरी, तो इस प्रकार से आप कहना चाहते हैं कि यह हवादार मौसम है, तो इसको इंग्लिश में बोलते हैं इट्स विंडी वेदर। सॉरी, आप नेक्स्ट सेंटेंस लिखा हुआ है दरवाज़ा खुला रहने दो। तो इस प्रकार से बोलते हैं जब कभी आप अंदर आते हैं और कोई और भी व्यक्ति आने वाले होते हैं तो आप बोलते हैं कि दरवाज़ा खुला रहने दो, कीप द डोर ओपन। तो इंग्लिश में बोलते हैं keep the door open, keep the door open. कई प्रकार बोलते हैं कि वह बहुत दिनों के बाद अपने देश में लौटा है, उससे मिलने जाओ, तो उससे मिलने जाओ, या, या वह जल्दी ही चला जाएगा, उससे मिलने जाओ। तो जब कभी भी इस प्रकार से हमको बोलना हो तो उनको इंग्लिश में बोलते हैं go to meet him, go to meet him, go to meet him. संकोच मत करो। कई बार हम बोलते हैं संकोच मत करो, जो आपको चाहिए मुझे बताओ, संकोच मत करो, इसे अपना घर जैसा ही समझो। तो संकोच मत करो या संकोचाओ मत, तो इसको बोलते हैं डोंट hesitate, don't hesitate, संकोच मत करो। डियर फ्रेंड्स, जब बोलते हैं कि वह जाने वाला है, वह जाने वाला है उसे बता दो, वह जाने वाला है उसके साथ तुम भी चले जाओ, इस प्रकार के सेंटेंस हम यूज करते हैं। तो वह जाने वाला है, इसको इंग्लिश से बोलते हैं he is about to go, he is about to go. और लास्ट सेंटेंस है जल्दी ख़त्म करो। कोई भी काम चलता रहता है, हमको जाना रहता है तो बोलते हैं जल्दी ख़त्म करो, या कोई भी खाना खाता रहता है बहुत टाइम लगाते तो बोलते हैं जल्दी ख़त्म करो, तो इसको बोलते हैं फिनिश सून, फिनिश सून, जल्दी ख़त्म करो। तो डियर फ्रेंड्स, हम इसी प्रकार के सेंटेंस यूज करते हैं। These sentences are very common sentences which we use, which used by everyone. सभी के द्वारा इस प्रकार के सेंटेंस प्रयोग किए जाते हैं और ये सेंटेंस वेरी हेल्पफुल हैं आपको इंग्लिश सीखने में। तो डियर फ्रेंड्स, यदि आप को ये सेंटेंस सीखना चाहते हैं तो इन सेंटेंसेस को बार-बार आप पढ़िए, बार-बार सुनिए या बार-बार लिखिए। इनका बार-बार प्रयोग करके आप आसानी से पढ़ना, लिखना एवं बोलना सीख सकते हैं। एक बार शुरू से लेकर लास्ट तक देखते हैं। इस संदर्भ में, in this respect, in this respect, उस संदर्भ में, in that respect, in that respect, किस संदर्भ में, in which respect, in which respect, इस प्रसंग में, in this context, in this context, उस प्रसंग में, इन that context, किस प्रसंग में, in which context, in which context, मैं हिल नहीं सकता हूँ, I can not move, I can't move, bus में चढ़ना, get into bus, get into bus, वह बहुत दुबला पतला है, he is so skinny, he is skinny, या यहाँ पे सो भी लगा सकते हैं, ही इज सो स्किनी, यह थोड़ा सा महंगा है, this is little costly, this is little costly, बहुत ज़्यादा शान मत दिखाओ, don't show off too much, don't show off too much, हवादार मौसम, it's windy weather, it's windy weather, दरवाज़ा खुला रहने दो, keep the door open, keep the door open, उससे मिलने जाओ, go to meet him, go to meet him, संकोच मत करो, डोंट हेजिटेट, डोंट हेजिटेट, वह जाने वाला है, he is about to go, he is about to go, जल्दी ख़त्म करो, फिनिश सून, फिनिश सून। तो डियर फ्रेंड्स, आई होप कि आपको इस प्रकार के सेंटेंस पसंद आए होंगे। यदि पसंद आए हों तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, और यदि आप चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो आप तक पहुँच सके। Thank you for watching.